नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CricBrain यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे वेस्ट इंडीज और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो थर्ड टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा उसके बारे में। dream11 की टीम भी देखेंगे और हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल में बात करेंगे, किस प्लेयर को किस कंडीशन में टीम के अंदर लेना चाहिए, कैप्टन वाइस कैप्टन की कौन सी सबसे बेहतर चॉइस बन रही है। लास्ट मैच का अगर आपने वीडियो देखा होगा, जो कंडीशन वाइज मैंने आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बताए थे, मैंने आपको क्लियरली बोला था मैक्सवेल की अगर फर्स्ट बैट आती है, एक बार फिर से ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैट कर रहा है तो आप कैप्टन कर सकते हो, फिर आप आंद्रे रसल को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। कौन से डिफरेंट प्लेयर्स लास्ट मैच में जो मैंने बताए थे वो भी काम करते हुए नजर आए और आज के मैच में भी कुछ ऐसा ही होने वाला है। तो वीडियो आप लास्ट तक देखना, ट्रंप प्लेयर्स भी देखेंगे, कुछ बड़े नाम है जो पिछले कुछ मैचेस से लगातार चल रहे हैं, कंडीशन के अकॉर्डिंग वो आज फ्लॉप हो सकते हैं, उसके बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो आप देख लेना। बाकी अगर आपको पसंद आता है वीडियो तो वीडियो को लाइक करके आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। बाकी जो भी दोस्त अभी तक टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं हुआ है तो टेलीग्राम पे भी आप आ सकते हो। फाइनल जो टीम रहेगी अपडेट के साथ वो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। और जैसा कि मैंने लास्ट मैच में भी आपको बताया था कि कंडीशन के अकॉर्डिंग हम कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज कर सकते हैं, आज के मैच में भी कंडीशन पे थोड़ा डिपेंड होगा। तो जो फाइनल अपडेट रहेगा टॉस के बाद, किसने टॉस जीता है, कितने बॉलर्स को रखना है, वो मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। तो ज्वाइन कर लो कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन से। चलिए सीधा पिच रिपोर्ट से शुरुआत करेंगे और मैच खेला जाएगा पर्थ में। और यहाँ की पिच अगर हम देखें तो ओवरऑल एक बैटिंग फ्रेंडली सरफेस रहने वाली है और जनरली यहाँ पे सीमर्स अच्छा करते हुए नजर आते हैं। और ऑस्ट्रेलिया की पिचेस पे आप ज़्यादातर देखते हैं सीमर्स थोड़ा बेहतर करते हैं। बीबीएल भी आपने ऑब्जर्व किया और जो भी इंटरनेशनल मैचेस हुए, लास्ट मैचेस हुए, ओवरऑल थोड़ा सा पेसर्स ज़्यादा बेहतर करना है। एवरेज फर्स्ट स्कोर 134 है, लेकिन ये ऑस्ट्रेलिया खेल रही है और सामने वेस्ट इंडीज़ खेल रही है, तो ये एवरेज ऑब्वियस सी बात है इससे तो बहुत ऊपर होते हुए नजर आएगा। जो भी टीम फर्स्ट बैट कर रही है, मैं उम्मीद कर रहा हूँ एक बार फिर से 190 से 200 या 220 के आसपास टीम स्कोर बना सकती है, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ भी देखो चेज नहीं कर पाई है दोनों मैचेस में, लेकिन 200 उन्होंने भी बनाया। मतलब अभी तक जितनी भी चार इनिंग्स खेली गई है अलग अलग पिचेस पे थे दोनों मैचेस, लेकिन इसके बावजूद 200 के ऊपर आसानी से स्कोर बन रहा है। आज के मैच में भी कुछ आप ऐसा ही उम्मीद रख सकते हो। लास्ट मैच की बात करें जो इस वेन्यू पे खेला गया था 2022 में, इंडिया 133 बना पाया था और साउथ अफ्रीका ने आसानी से चेस किया, 12 विकेट पेसर्स, एक विकेट केवल स्पिनर। उसके पहले नीदरलैंड नाइन्टी वन बना पाया, चेस हो गया आसानी से 130 और ये भी चेस हो गया है। तो तीनों मैचेस में ज़्यादा बड़ा स्कोर तो नहीं हुआ है। बाकी यहाँ पे अगर आप दोस्तों देखें पिछले कुछ मैचेस के अंदर तो पेसर्स ने थोड़े ज़्यादा विकेट्स निकाले, तो एक बार फिर से आपको पेसर्स पे थोड़ा ध्यान देना चाहिए। बाकी आज के मैच में दोनों ही टीम काफ़ी बढ़िया करते हुए नजर आएंगी, तो थोड़ा बैटिंग और ऑलराउंडर सेक्शन पे आपको ध्यान देना है। चलिए हेड टू हेड में बात करें, ऑस्ट्रेलिया ने तीन मैचेस जीता है, वेस्ट इंडीज़ ने कोई मैच नहीं जीता है। लास्ट मैच में मैक्सवेल सेंचुरी लगा दी और ऑस्ट्रेलिया 241। वेस्ट इंडीज़ भी अच्छा खेला यार, लेकिन चेस नहीं कर पाए। दोनों मैचेस में थोड़े थोड़े रन शॉर्ट पड़ गए। बाकी यहाँ पे आप देखो रोवमैन पावेल ने लास्ट मैच में कमाल की पारी खेली थी, जिन्होंने हमें भी विन कराया। लास्ट मैच मैंने ट्राई किया था different as a different player.
चलिए ऑस्ट्रेलिया की पॉसिबल इलेवन से शुरुआत करते हैं। स्क्रीनशॉट अगर आपको लेके रखना है तो स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो। लगभग सेम ही प्लेयर्स खेलेंगे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया पता है क्या करता है भाई, सीरीज़ का अगर लास्ट मैच होता है कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट जरूर करता है। तो कुछ एक्सपेरिमेंट करने के लिए हो सकता है कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर को ड्रॉप कर दें, क्योंकि आप सीरीज़ ऑलरेडी जीत चुके हो। तो वो चेंजेस अगर हो रहे हैं तो फिर मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा, वैसे चेंजेस करने नहीं चाहिए। चलिए शुरुआत करते हैं जॉश इंग्लिश के साथ। दो मैचेस में फोर्टी थ्री, अट्ठाईस का एवरेज है, अच्छा प्लेयर है यार। टी ट्वेंटी आई में ठीक करते हैं, टी ट्वेंटी में ठीक करते हैं और थोड़ा धोखा जरूर दे देते हैं, कभी भी आपको बड़ा स्कोर कर देंगे और कभी कभार थोड़ा जल्दी भी आउट हो जाएंगे। तो आज क्या करना है, आज फर्स्ट बैट आ रही है तो रख लो, क्योंकि बैटिंग फ्रेंडली सरफेस है और फर्स्ट बैट में चांसेस रहेंगे कि फिर भी आपको थोड़ा बहुत कुछ करके दे दें। पीछे बैटिंग आ रही है तो पूरन की फर्स्ट बैट है, पूरन का बल्ला दोनों मैचेस में शांत रहा है। आज मुझे लग रहा है पूरन थोड़ा ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं, तो पूरन को आप अपनी टीम के अंदर रखें। डेविड वार्नर 44 का एवरेज, ओवरऑल 33 का एवरेज, डिसेंट स्कोर आपको लगातार करके देते हैं। लास्ट मैच में भी मैंने आपसे बोला था कंसिस्टेंट प्लेयर हैं और एक मैच में 70 कर दिए तो लास्ट अगले मैच में उतरे तो चांसेस नहीं है, लेकिन फिर भी डिसेंट स्कोर करेंगे और 20-22 रन ठीक ठाक बना के चले गए। आज के मैच में भी मैं उम्मीद कर रहा हूँ 30-40 रन की पारी खेल के दे सकते हैं। तो टीम में रखना। मिशेल मार्श छत्तीस का एवरेज, हेड टू हेड में आठ विकेट, पंद्रह ओवरऑल विकेट है, बत्तीस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म ठीक है, रिसेंट फॉर्म आप खराब नहीं कह सकते, बस थोड़ा नेगेटिव पॉइंट ये है कि बॉलिंग नहीं करते हैं, तो हम captain vice captain at least small league में तो नहीं सोचेंगे। बाकी ग्रैंड लीग में अगर आपको रखना है फर्स्ट बैट के अंदर कैप्टन भी रख सकते हो। वार्नर की भी ठीक पारी आ गई, इंग्लिश ने भी बना दिए रन, मैक्सवेल ने भी एक मैच में अच्छा कर दिया है। मिचेल मार्श जो बीच में आते हैं उनकी दोनों मैचेस में बल्ला थोड़ा शांत रहा है, तो आज मिचेल मार्श या स्टोइनिस दोनों में से कोई एक ताबड़तोड़ पारी खेल के दे सकता है, तो डिफरेंट जाना है, इनको कैप्टन कर सकते हो। मैक्सवेल की बात करें चालीस विकेट, ओवरऑल तीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म बहुत कमाल का, लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं मिली इसके बावजूद 120 टीम के कैप्टन रहे थे। हमारी टीम में हमने वाइस कैप्टन किया था, बढ़िया उन्होंने विनिंग्स कराई है। काफ़ी सारे लोगों ने थोड़े डिफरेंट प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन किया था और कुछ डिफरेंट पिक्स भी हमारी थी जिन्होंने जीतने में हेल्प कराई। चलिए मार्कस स्टोइनिस लगातार बढ़िया कर रहा है यार बंदा, और मेन तो बैटिंग थी इनकी, लेकिन बैटिंग उतनी अच्छी नहीं चल रही जितनी बॉलिंग अच्छी कर रहे हैं, और लगातार टी, टीम भी मौका दे रही है। मिचेल मार्श इसलिए बॉलिंग नहीं कर रहे हैं क्योंकि स्टोइनिस बढ़िया बॉलिंग चल रही है। लगभग तीन से चार ओवर्स डालते हुए नजर आएंगे, एक दो विकेट फिर से ले जाएंगे। बैटिंग से थोड़ी उम्मीद कर सकते हो, लगातार बैटिंग से फेल हो रहे हैं, बॉलिंग थोड़ी सी बेहतर नजर आई है। टिम डेविड पचपन का एवरेज हेड टू हेड में, ओवरऑल सैंतीस का एवरेज, पाँच विकेट, रिसेंट फॉर्म आप देखो, बंदे को सिर्फ बैटिंग मिलनी चाहिए, फोड़ देता है भाई, फोड़ देता है। और ऑस्ट्रेलिया की फर्स्ट बैट है तो फिर से थोड़ा बहुत मौका मिलेगा, फिर से फोड़ सकते हैं, तो फर्स्ट बैट में रखो, सेकंड बैट में आप ड्रॉप करके चल सकते हैं। मैथ्यू वेड नहीं है यार टीम में, लास्ट मैच में मैंने आपसे बोला था बैटिंग हो सकता है ना आए, और लास्ट मैच में बैटिंग नहीं आई है, टीम में नहीं रखना है। विकेट कीपिंग कर तो रहे हैं लेकिन विकेट कीपिंग के दम पे सिर्फ आप ट्राई करो थोड़ा मुश्किल ही है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें स्पेंसर जॉनसन, तीन मैचेस के अंदर चार विकेट, लास्ट मैच में दो विकेट, अच्छा कर रहा है यार। और अगर आपने बीबीएल ऑब्जर्व किया हो, लगातार विकेट्स निकाले हैं, बीबीएल में अच्छा किया है, यहाँ भी चांसेस बन रहे हैं। हैजलवुड दस मैचेस के अंदर चौदह विकेट, फोर्टी थ्री मैच में साठ विकेट, लास्ट मैच में दो विकेट, काफ़ी सारे लोगों ने ड्रॉप किया, हमने बैक किया और बंदे ने हमें विन कराया। लोगों ने हैजलवुड को ड्रॉप करके किसी दूसरे प्लेयर को ट्राई किया था और इन्होंने हमें विन कराया। नेक्स्ट बात करें बैरेंडॉफ सोलह मैचेस के अंदर सत्रह विकेट एक एक विकेट। यार बीबीएल बहुत ही कमाल का रहा है और यहाँ अभी तक उतना इंप्रेस नहीं कर पाया। तो आज मुझे लग रहा है बैरेंडॉफ का बॉलिंग चल सकती है, तो आप बिल्कुल ट्राई करें अगर फर्स्ट बॉल आ रही है तो। नेक्स्ट बात करें एडम जैम्पा, छिहत्तर मैचेस में छियासी विकेट, रिसेंट फॉर्म ठीक है, वेस्ट इंडीज़ स्पिनर्स पे करता है स्ट्रगल, तो जैम्पा के खाते में फिर से एक दो विकेट्स हो सकते हैं, तो आप अपनी टीम के अंदर रख सकते हो। चलिए अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं वेस्ट इंडीज़ की पॉसिबल इलेवन की। तो वेस्ट इंडीज़ की साइड से बात करें तो चेंजेस यार करने तो नहीं चाहिए, क्योंकि टीम तो बढ़िया ही कर रही है, थोड़े बहुत रन से शॉर्ट पड़ जा रहे हैं, थोड़ी बॉलिंग खराब हो रही है, बाकी बैटिंग तो अच्छी कर रहे हैं यार। 200 रन फिर भी आपने चेस करके दोनों ही मैचेस के अंदर बनाए हुए हैं, तो मुझे नहीं लग रहा ज़्यादा चेंजेस होंगे, एक आध कोई चेंज सिर्फ टीम कर सकती है। किंग की बात करें, तेईस का एवरेज हेड टू हेड में, ओवरऑल अट्ठाईस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म ज़्यादा बेहतर नहीं है यार, एक फिफ्टी लगाई है और कंसिस्टेंट थोड़ी कमी है। और आपको ये भी देखना पड़ेगा सामने कौन सी टीम है, ऑस्ट्रेलिया है, हैजलवुड आ जाएंगे, बैरेंडॉफ आ जाएंगे, सीन एबोट को अगर टीम खिला रही तो वो भी शुरुआत के ओवर्स में आ सकते हैं, तो खतरा है भाई, बहुत ज़्यादा खतरा है, तो किंग के साथ मैं नहीं जा रहा हूँ। लास्ट मैच के वीडियो पे भी लोगों ने कमेंट किया था सर आप किंग को रख सकते हैं, किंग अच्छा बैट्समैन, अच्छा बैट्समैन है, लेकिन आपको सामने भी देखना है कि सामने कौन से बॉलर्स को उसे खेलना है। यहीं पे अगर कोई ऐसी टीम होती जिसके सामने जो शुरुआत के ओवर्स वाले जो बॉलर हैं, स्ट्राइक बॉलर्स हैं, उतने बेहतर नहीं होते, तो फिर हम डेफिनेटली ट्राई करते हैं, अच्छा बैट्समैन है, ठीक है। जॉनसन चार्ल्स की बात करें, कंसिस्टेंट नहीं है, तेईस का एवरेज है, पिछले मैच में चौबीस, उसके पहले बयालीस बनाए, दोनों मैचेस में डिसेंट तो किया है। आज मुझे उम्मीद थोड़ी कम है, जल्दी विकेट गिर सकता है, नहीं रखना है। निकोलस पूरन छब्बीस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म आप देखो, डिसेंट स्कोर किया दोनों मैचेस के अंदर, उसके पहले ताबड़तोड़ बैटिंग चल रही थी। आज के मैच में मैं उम्मीद कर रहा हूँ एक डिफरेंट प्लेयर जो आग लगा सकता है वो पूरन है भाई, दोनों मैचेस में शांत है और ज़्यादातर सीरीज में आप, आपने देखा होगा पूरन एक भी मैच में नहीं चले तो एक आध मैच अगर बचा हुआ है लास्ट मैच डेफिनेटली करके देते हैं। आज चांसेस बन रहे हैं। छः होप यार टी ट्वेंटी आई में उतना बेहतर करते नहीं है, बाकी आज हो सकता है कर जाएं क्योंकि लगातार दो मैचेस खराब है, फिर भी हम टीम के अंदर नहीं रख रहे हैं। रोवमैन पावेल छब्बीस का एवरेज, पाँच विकेट, हाँ ये काफ़ी भरोसेमंद बैट्समैन है यार, रिसेंटली थोड़ा इंप्रूव किया है और रीज़न मैं आपको बता देता हूँ, स्पिनर को बहुत तगड़ा खेलता है, स्पिनर को तगड़ा खेलता है, स्पिनर को काफ़ी तगड़ा खेलता है, पेसर्स को वेस्ट इंडीज़ के लगभग सारे बैट्समैन अच्छा खेलते हैं, ये मिडिल ओवर्स में आते हैं और स्पिनर्स की बैंड बजा देते हैं भाई। लास्ट मैच में भी आपने देखा सिक्सटी थ्री रन दूर दूर तक किसी ने नहीं लिया ओपोनेंट है, हमने टीम के अंदर दिया ट्राई किया था और लगभग नाइन्टी के आसपास इन्होंने पॉइंट्स निकाल के दिए। आज भी बढ़िया कर सकते हैं, फर्स्ट बैट आए चाहे सेकंड बैट बैट आए, वेस्ट इंडीज़ के विकेट्स गिरते हैं तो इनकी बैटिंग डेफिनेटली आएगी। आंद्रे रसेल की बात करें, चौहत्तर मैचेस में उनचास विकेट, बीस का एवरेज, और टीम थोड़ी इंपॉर्टेंस दे रही है यार, अच्छे खासे ओवर्स मिलते हैं और बैटिंग ऑलमोस्ट आ जाएगी क्योंकि वेस्ट इंडीज़ के विकेट्स गिरते हैं, तो दोनों तरीके से चांसेस बन रहे हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन आप बिल्कुल रख सकते हो। नेक्स्ट बात करें रदरफोर्ड, नहीं जा रहा हूँ भाई टीम के अंदर। रोमारियो शेफर्ड यार अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं लेकिन बैटिंग नहीं कर पा रहे हैं यार, बैटिंग दोनों मैचेस में थोड़ा इंप्रेस नहीं किया है। अच्छा प्लेयर है, बैटिंग अच्छी करता है लेकिन नहीं कर पाया। आज अगर डिफरेंट ट्राई करना है तो ही टीम के अंदर रहो। Jason Holder 62 matches 66 wicket, experience अच्छा खासा है और बैटिंग भी करके दे रहे हैं दोनों मैचेस के अंदर।
इसके अलावा बॉलिंग से भी तीन ओवर्स के आसपास तो डेफिनेटली है, चार कई बार नहीं भी मिलते लेकिन तीन जरूर मिलेंगे, तो टीम में रख सकते हो। अकील हुसैन नहीं रख रहा है भाई, अल्जारी जोसेफ डेफिनेटली टीम में रहेंगे, फर्स्ट बॉल आए चाहे सेकंड बॉल आए, एक दो विकेट बंदा डेफिनेटली निकाल के देता है, ऐसे प्लेयर को आपको ड्रॉप नहीं करना है, ठीक है। काफ़ी सारे लोग ऑस्ट्रेलिया की फर्स्ट बॉल आती है तो अल्जारी को ड्रॉप कर देते हैं, सॉरी हाँ ऑस्ट्रेलिया की फर्स्ट बॉल आ रही है तो अल्जारी को ड्रॉप कर देते हैं सेकंड बॉलिंग के चलते, लेकिन करना नहीं चाहिए भाई, नहीं करना चाहिए, अच्छा बॉलर है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो मैक्सवेल, यहाँ से रसेल, डेविड वार्नर, तीनों बढ़िया चॉइस है। डिफरेंट अगर आपको जाना है तो स्टोइनिस, होल्डर और हेजलवुड के साथ आप जा सकते हो, ये थोड़ी सी डिफरेंट चॉइस रहेंगी कैप्टन वाइस कैप्टन की, ठीक है। जीएल में फिक्स प्लेयर्स की अगर हम बात करें तो David Warner, Mitchell Marsh, wicket keeping से थोड़ा कंडीशन पे डिपेंड करेगा, इसलिए मैं फिक्स नहीं रख रहा हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन से Maxwell, Andre Russell, Stoinis, Holder और यहाँ से जैम्पा, ये जो आपको दिख रहे हैं लगभग पाँच से सात प्लेयर्स, ये आपको मैक्सिमम टीम के अंदर रखना है। बाकी ट्रंप प्लेयर्स के बारे में अगर हम बात करें तो Nicholas Pooran, Powell, Romario Shepherd, Spencer Johnson और ब्रेंडन किंग, ये जो पांच प्लेयर्स हैं थोड़े से डिफरेंट रहेंगे, आपको डेफिनेटली कुछ अच्छा करवा के दे सकते हैं। चलिए अब हम बिग फ्लॉप प्लेयर के बारे में बात करें, कौन से प्लेयर कंडीशन के अकॉर्डिंग फ्लॉप हो सकते हैं। कंडीशन बहुत ज़्यादा मैटर करती है, इसलिए कंडीशन आप सुन लेना। पहला प्लेयर जैसन होल्डर। क्यों जैसन होल्डर? क्योंकि यार पिछले दो मैचेस में बहुत कमाल किया है, और अगर एक बार फिर से यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ ऑस्ट्रेलिया की फर्स्ट बैट आ रही है तो तो विकेट्स डेफिनेटली ले जाएंगे, लेकिन अगर वेस्ट इंडीज़ की फर्स्ट बैट आ जाती है तो वहाँ पे फिर पीछे ऑस्ट्रेलिया को उतने विकेट्स गिरेंगे नहीं, क्योंकि मुझे लग रहा है वेस्ट इंडीज़ अगर 180 या 200 के आसपास बना रहा है तो ऑस्ट्रेलिया उसे चेस करने का दमखम रखता है, तो वहाँ पे फिर थोड़े से कम विकेट्स गिरेंगे तो होल्डर को थोड़े कम विकेट्स मिल सकते हैं। वैसी कंडीशन में ड्रॉप करके चल सकते हो, स्मॉल लीग में नहीं रखना तो ग्रैंड लीग में ड्रॉप कर सकते हो। इसके अलावा जॉनसन चार्ल्स फर्स्ट बैट में आज चांसेस बन रहे हैं हेजलवुड या बेरेंडॉफ या सीन एबोट, कोई ना कोई इनको फंसा ले जाएगा। पिछले दो मैचेस में थोड़ा ठीक किया है, कंसिस्टेंट नहीं है, इसलिए आज के मैच में चांसेस बन रहे हैं, अपना विकेट थोड़ा जल्दी दे सकते हैं। इसके अलावा हम स्मॉली की टीम देखेंगे, उसके पहले वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए दोस्तों अब हम टीम पे फोकस करते हैं। उसके पहले जो भी दोस्त अभी तक टेलीग्राम पे नहीं आए तो टेलीग्राम चैनल का पार्ट आप बन सकते हैं, डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। फाइनल जो टीम है ना अपडेट के साथ वो मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर करूंगा। थर्ड मैच है और ऑस्ट्रेलिया ज़्यादातर अपने तीसरे मैच में थोड़े से एक्सपेरिमेंट करना चाहे चाहता है और आज के मैच में चाहेगा भी, क्योंकि यार सीरीज़ आप जीत चुके हो तो हो सकता है कोई ऐसा प्लेयर जो बेंच पर बैठा हो उसको टीम मौका देना चाहे। तो जो अपडेटेड लाइनअप है वो भी मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर करूंगा, ज्वाइन कर लो। बाकी सीधा हम शुरुआत करेंगे टीम के साथ। विकेट कीपिंग सेक्शन से अगर हम बात करें तो पूरन हमारे पास है और जॉश इंग्लिश, फिलहाल तो मैं दोनों के साथ गया हूँ। बाकी यार आज मुझे लग रहा है पूरन थोड़ा ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। फर्स्ट बैट आ जाती है, पूरन बिना प्रेशर के ज़्यादा अच्छी बैटिंग कर जाएंगे तो फिर आप पूरन को अपनी टीम के अंदर रख सकते हो। शे होप नहीं है यार, मैथ्यू वेड नहीं है, दोनों के पास थोड़ा कम मौका है। शे होप अगर ओडीआई होता तो बहुत अच्छा करते हैं, टी ट्वेंटी आई में उतना बेहतर नहीं करते हैं। अगर अच्छा भी करेंगे तो तीस पैंतीस बनाएंगे, उससे ज़्यादा आप उम्मीद ना करो क्योंकि स्ट्राइक रेट थोड़ा सा कम रहता है। तो टी ट्वेंटी आई में आप ऐसे प्लेयर को रखो जो ताबड़तोड़ हिटिंग करके अगर पंद्रह बॉल के आसपास भी खेल जाए तो आपको तीस चालीस रन करके दे दें, ठीक है। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो वार्नर हमारे पास है, पावेल के साथ मैं जा रहा हूँ और मिचेल मार्श, तीनों के साथ मैं जा रहा हूँ। इसके अलावा क्या और चॉइसेस है, ब्रैंडन किंग, अच्छा प्लेयर है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया सामने इसलिए मैं नहीं रख रहा हूँ। जॉनसन चार्ल्स दोनों मैचेस में बढ़िया करके गए, आज मुझे लग रहा है डाउन परफॉर्मेंस आएगी। इसके अलावा आप टिम डेविड को और ट्राई कर सकते हो अगर ऑस्ट्रेलिया की फर्स्ट बैट आ रही है तो। बैटिंग ऑर्डर नीचे लेकिन बंदा ज़्यादातर अच्छा करके देता है, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो हमारे पास रसेल है, ग्लेन मैक्सवेल है, स्टोइनिस और होल्डर, चारों के साथ हम जा रहे हैं और चारों बढ़िया चॉइस हैं, आप किसी को भी ड्रॉप नहीं कर सकते। और इसके अलावा अगर आप बात करें तो चारों के पास ही बैटिंग बॉलिंग से मौका है। पांचवा ऑलराउंडर कौन है? रोमेरियो शेफर्ड। दोनों मैचेस थोड़े से डाउन रहे, आज हो सकता है बंदा कम बैक करके दे। फर्स्ट बॉल के अंदर डेथ ओवर्स डालता है, लेकिन पिचेस इतनी अच्छी बना दी है कि डेथ में भी उतने विकेट्स ऑस्ट्रेलिया के गिर नहीं रहे और इनको थोड़े कम विकेट्स मिले। अगर आप आपको ट्राई करना है तो एक एक्स्ट्रा बैट्समैन या बॉलर की जगह रख सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से मेरे पास हैजलवुड है और जैम्पा है। इसके अलावा अलजारी जोसेफ को यार मैं रखना तो चाह रहा हूँ, लेकिन फिलहाल या तो फिर मुझे बॉलर पर रिस्क लेना पड़ेगा या विकेट कीपर को छोड़ना पड़ेगा, इसलिए फिलहाल मैंने नहीं लिया है। Alzarri Joseph first ball Australia की आ रही है तो आप डेफिनेटली रखें, विकेट्स फिर डेफिनेटली उनके भी गिरेंगे और हालांकि सेकंड बॉल में भी रख सकते हो, लेकिन मुझे प्लेयर नहीं मिल रहा है कि मैं किसकी जगह इनको ट्राई करूँ। हैजलवुड बढ़िया फॉर्म में है यार, पिछला मैच एक मैच ख़राब था, लास्ट मैच में अच्छा किया है, आज फिर से ओपोनेंट के ओपनर को परेशान कर सकते हैं। अकील हुसैन नहीं है, बैरेंडॉर्फ फिलहाल मैंने नहीं लिया है, बाकी फर्स्ट बॉल ऑस्ट्रेलिया की है तो फिर आप ऑस्ट्रेलिया के थोड़े ज़्यादा बॉलर्स को रखें, फिर आप बैरेंडॉर्फ को भी बैक कर सकते हो। इसके अलावा स्पेंसर जॉनसन रखे जा सकते हैं, किसकी प्लेस पे रखोगे ये सवाल है, फिर आप बैटिंग सेक्शन या और विकेट कीपिंग से आप रिस्क ले सकते हो। मैं सिर्फ दो बॉलर के साथ फिलहाल जा रहा हूँ और कंडीशन के अकॉर्डिंग थोड़े से चेंजेस हम कर सकते हैं। कैप्टन कैसे किया है? कैप्टन मैंने मैक्सवेल को किया है, वाइस कैप्टन मैंने आंद्रे रसल को किया है। फिक्स नहीं है, कंडीशन बता देता हूँ। अगर फर्स्ट बैट आ रही है वेस्ट इंडीज़ की तो आंद्रे रसल से थोड़ी ज़्यादा आप बैटिंग की उम्मीद कर सकते हो। चेजिंग में यार ज़्यादा उतना बेहतर नहीं कर पाएंगे, अगर करेंगे भी तो फिर तीस चालीस रन वाली पारी जो लास्ट मैच में आई है। फर्स्ट बैट में थोड़ा ज़्यादा मौका रहता है, अगर जल्दी बैट आ जाती है तो आपके पास आठ से दस ओवर्स हैं खेलने को, वहाँ पे आप पचास साठ सत्तर भी बना सकते हैं, जैसे मैक्सवेल ने किया लास्ट मैच में। फर्स्ट बैट जल्दी बैटिंग हंड्रेड मार दी, तो आज के मैच में भी जिसकी फर्स्ट बैट है उसको रखना थोड़ा ज़्यादा अच्छा है। तो ये हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन है, कुछ इस तरीके की टीम है। बाकी जो फाइनल टीम रहेगी अपडेट के साथ वो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, ज्वाइन कर लो डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन से। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thank you so much.